सत्तर साल बूढ़ा और इक्कीस साल की लड़की के साथ। मैंने खुद को साठ साल के करोड़पति को बेच दिया। मैं तो कॉलेज में थी, एक मॉडल बनना चाहती थी। मैं फैशन शो में आशीष से मिली। आशीष एक सड़सठ वर्षीय करोड़पति है जो एक कार्यक्रम को प्रायोजित कर रहे थे। फैशन शो चार घंटे तक चला। वह पूरे समय मुझे देखते रहे थे। पहले मुझे थोड़ा असहज महसूस हो रहा था। वह सड़सठ वर्ष के थे और मैं इक्कीस साल की थी। लेकिन इसने आशीष को मेरे पास आने से नहीं रोका। उन्होंने समारोह के बाद मुझे एक प्रस्ताव दिया। वह बहुत खूबसूरत लड़की।
आपके जैसी बहुत खूबसूरत लड़की यहाँ के लिए नहीं है। मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें एक रानी की तरह रखूँगा। आशीष शादीशुदा था। मेरा भी एक बॉयफ्रेंड था। फिर भी आशीष की यह पेशकश बहुत आकर्षक थी। आशीष ने कहा, मैं ऐसे ही किसी को अपना सारा पैसा देना चाहता हूँ जिससे मैं प्यार करता हूँ। मैं हमेशा गरीब होने से छुटकारा पाना चाहती थी। आशीष का प्रस्ताव एक शॉर्टकट की तरह लग रहा था। मैंने आशीष की धन संपत्ति पर खुद को आत्मसमर्पण कर दिया। मैंने अपने बॉयफ्रेंड से रिश्ता तोड़ लिया और आशीष के साथ उसके आलीशान घर चली गई। मुझे यकीन था कि आशीष को मुझसे प्यार हो जाएगा। मैं ही उसका पहला प्रेम बनूँगी, तभी वह अपना सारा धन मुझे मेरे पास छोड़ देगा। मैंने वही किया जो आशीष मुझे करने को कहता। मैं इसको छोड़ दूँ और मैंने अपना स्कूल भी छोड़ दिया। मैंने वही किया। मैंने अपना करियर छोड़ दिया। अब मैं अपना ज़्यादातर समय ब्यूटी पार्लर में बिताती और मैं आशीष के सामने सुंदर लगूं। एक दिन मैं आशीष ने कहा, मैं अपने दोस्तों से बात ना करूँ। मैंने अपना सारा समय आशीष के साथ बिताया। हालाँकि उसने मुझे कभी माँ से भी बात करने को मना किया था और मैं ऐसा ही करती। मैं माँ का फ़ोन नहीं उठाती थी। मैं आशीष के लिए उसकी।
मैं उसकी दासी बन गई। आशीष के लिए मैं स्वादिष्ट खाना भी बनाती थी, कपड़े भी पहनती थी और उसे इस तरह से संतुष्ट करती थी कि जो कोई नहीं कर सकता। जल्द ही मेरी माँ की मृत्यु हो गई। उनके अंतिम संस्कार में भी नहीं गई क्योंकि मैं आशीष के साथ घूमने गई थी। आशीष को मुझसे प्यार नहीं था। मैंने बस उस दिन का इंतज़ार किया था जब उसके संपत्ति का पूरा वारिस बनूँगी। आखिरकार आशीष मर गया। मेरे जीवन का सबसे खुशी का दिन था। मैंने सोचा था कि सब कुछ मेरा होगा, लेकिन।
मेरे लिए आशीष एक पैसा भी नहीं छोड़ा और सब कुछ अपनी पत्नी के लिए छोड़ दिया। कुछ साल पहले उसका अपनी पत्नी के साथ।
डाइवोर्स हो चुका था, फिर भी आशीष ने उनको चुना।
मैं वह नहीं हूँ जिससे वह प्यार करते थे। मैं बस उसकी खिलौना थी। मैंने धनी खोजते खोजते सब कुछ खो दिया। मेरा प्रेम मुझसे वास्तव में सच्चा प्यार करता था। मेरी सहेलियाँ जो मेरे साथ थीं, मेरी माँ जिनसे मुझे सब कुछ दिया। मैंने सब कुछ खो दिया था।
हम बहुत कुछ खरीद सकते हैं, प्यार खरीदना संभव नहीं। दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.